हेलो गाइस, एमपी बोर्ड दसवीं क्लास सामाजिक विज्ञान लोकतांत्रिक राजनीति का ये लास्ट टॉपिक है लोकतंत्र के परिणाम। इसके बाद आपका ये पूरा बुक्स कंप्लीट हो जाएगा। अगले टॉपिक में अपन अगला बुक्स पे चलेंगे। ओके गाइस, तो देखते हैं टॉपिक का जो नाम है लोकतंत्र के परिणाम। तो सबसे पहले हम जानने का प्रयास ये करते हैं कि लोकतंत्र क्या होता है। तो आप सभी को पता है कि लोकतंत्र का सीधा अर्थ होता है कि किसी भी देश पर लोगों का शासन, यानी कि ऐसा देश जहां पर लोगों के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि शासन करते हैं, सरकार उनके हाथ में होती है, ऐसा देश लोकतांत्रिक देश कहलाता है। ओके, तो इस, इसके बाद अगर बात करें तो लोकतंत्र के प्रकार, लोकतंत्र के दो प्रकार होते हैं। कौन से? एक तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र, एक अप्रत्यक्ष लोकतंत्र। तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र किसको कहते हैं? जहां पर लोगों के पास कानून बनाने की शक्ति हो, यानी कि कोई भी अगर कानून और नियम अगर बनाना है तो सामूहिक रूप से, अ, लोगों के समक्ष उस पर जनमत संग्रह के द्वारा कानून का निर्माण किया जाता है, उसको प्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं। और अप्रत्यक्ष लोकतंत्र, अप्रत्यक्ष लोकतंत्र का सीधा अर्थ होता है कि जो लोग, अ, जो लोग अपने प्रतिनिधियों को चुनते हैं और वही लोग जो चुने जाते हैं वह उन जनता के प्रति, अ, जनता के लिए कानूनों का निर्माण करते हैं, उसको अप्रत्यक्ष लोकतंत्र कहते हैं। तो ये बात आपको यहाँ क्लियर हो जाती है। इसके बाद अगर बात करें भारत देश, आपको ये जानकारी होना चाहिए कि भारत एक लोकतांत्रिक देश है। कौन सा देश है? लोकतांत्रिक देश है। ठीक है, तो कुल मिला के आपको बात पता लग गई कि लोकतंत्र क्या होता है। लोकतंत्र का सीधा होता है लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था, जिसमें कि अंतिम रूप से अंतिम शक्ति किसके पास होती है? जनता के पास होती है, क्योंकि जनता ही अपने प्रतिनिधि चुनते हैं और वही प्रतिनिधि सरकार बनाते हैं। ओके गाइस, इसके बाद अगर बात करें तो सबसे मज-, अगर इसके सबसे बड़े लोकतंत्र देश के रूप में भारत के अलावा देखा जाए तो अमेरिका, अमेरिका और ब्रिटेन, ब्रिटेन ये दो देश ऐसे हैं जहां पर सबसे मजबूत लोकतंत्र देखा जा सकता है। ओके गाइस, तो हम अब आगे चलते हैं। आगे अगर बात, अगर बात करें भारत में लोकतंत्र कब स्थापित हुआ, भारत में लोकतंत्र कब स्थापित हुआ, प्रश्न अगर आ सकता है कि भारत में लोकतंत्र, तो भारत में लोकतंत्र 26 जनवरी 1950, जब अपना भारत देश का संविधान लागू हुआ, उसी देश में भारत में लोकतंत्रात्मक गणराज्य राज्य स्थापित होता है और भारत एक लोकतांत्रिक देश, अ, बन जाता है। ओके गाइस, अब देखते हैं लोकतंत्र के परिणाम क्या हैं, यानी कि क्या लोकतंत्र के क्या रिजल्ट निकल कर आए हैं। तो सबसे बड़ा रिजल्ट सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार। यहां भारत में हर जो 18 साल की उम्र प्राप्त कर चुका है उसको मत देने का अधिकार है बिना किसी भेदभाव के। लेकिन आपको एक बात और जानकारी बता दूं कि कभी प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो इकसठवां संविधान संशोधन हुआ था, कौन सा इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी कब हुआ था? उन्नीस सौ नवासी। ये यहां पर संशोधन कभी एक नंबर पूछा जा सकता है। तो इसमें क्या होता है कि उम्र इससे पहले मतदाता की आयु कितनी थी? 21 वर्ष थी, तो इसको घटाकर कितना वर्ष कर दी गई है? 18 वर्ष। ये आपको बिंदु यहाँ पर क्लियर याद हो जाना चाहिए। ओके गाइस, इसके बाद जनता के प्रति उत्तरदायित्व, यानी कि जो भी सरकार बनती है लोकतंत्र में वो जनता के प्रति जवाबदार, जवाबदेही होती है। इसके बाद स्वतंत्र प्रेस होता है, लोकतंत्र में मौलिक अधिकार होते हैं, जनता के कुछ निश्चित मूलभूत अधिकार होते हैं और देश की एकता, अखंडता व संघवाद मजबूत रहता है लोकतंत्र सरकार में। सामाजिक टकराव की संभावना बिल्कुल नहीं होती है। लोकतंत्र में सत्ता की साझेदारी होती है, सभी वर्ग को बराबर यहाँ पर सत्ता में सत्ता में आने का अवसर दिया जाता है, यानी चुनाव लड़ने का सभी को बराबर एक जैसी समानता होती है। ओके गाइस, इसके बाद अगर बात करते हैं, इसमें अगला बिंदु है वेद शासन। वेद शासन क्या होता है? वेद शासन का सीधा अर्थ होता है कि वो सरकार जो संवैधानिक तरीके से चुनी जाती है, यानी कि जो हमारा देश लोकतांत्रिक देश है, यहाँ संविधान सर्वोच्च है, संविधान से बढ़कर कोई नहीं है, और संविधान के नियमों और कानूनों से जो भी निश्चित नियम होते हैं चुनाव के, अगर उस आधार पर अगर कोई सरकार चुनी जाती है तो वो वैध शासन या वैध सरकार कहलाती है। इसके बाद पारदर्शिता, पारदर्शिता तो सीधा अर्थ होता है, इसमें आपको मैं एक बिंदु बता दूं, जैसे कि R T I, right to information, यानी कि कोई भी अपन को किसी भी नियम और कानून बनाने का अगर जानकारी चाहिए और हमको अगर वह मिल जाता है, प्राप्त हो जाता है, तो उसको सूचना का अधिकार कहते हैं, यानी वही पारदर्शिता होती है। इसके बाद तानाशाही शासन व्यवस्था, तानाशाही शासन व्यवस्था किसे कहते हैं? तो व्यक्ति अथवा यानी किसी व्यक्ति या दल के द्वारा जो वेद शासन होता है, आपको इस प्रकार से लिखना है, प्रश्न आ सकता है कि प्रश्न आ सकता है कि तानाशाही का क्या अर्थ होता है, तो किसी व्यक्ति या दल द्वारा वेद शासन का तख्ता पलट कर अपनी इच्छा अनुसार सरकार को चलाना, उसको कहते हैं, क्या बोलते हैं, तानाशाही शासन व्यवस्था। इसके बाद अब अपन को लास्ट बिंदु देखना है लोकतंत्र की विशेषता। तो लोकतंत्र की विशेषता क्या है? सबसे बड़ा तो निष्पक्ष, निष्पक्ष व स्वतंत्र चुनाव व्यवस्था। इसके बाद नियमों कानूनों पर चर्चा होती है, कहां पर होती है? संसद में होती है, राज्यों में विधानमंडल में, विधानसभा में होती है। इसके बाद निश्चित अधिकार होते हैं। ओके गाइस, इसके बाद एक लास्ट बिंदु और है कि लोकतंत्र के बीच में बाधाएं, या लोकतंत्र की क्या-क्या बाधाएं हो सकती है। तो बाधाएं कुरीतियां, जितनी भी रीति रिवाज हैं, पुरानी जो, पुराने जो कुरीतियां हैं वह कहीं ना कहीं लोकतंत्र में के बीच, मजबूत लोकतंत्र के बीच में बाधा होती है। अशिक्षा, यानी अशिक्षा भी कहीं ना कहीं मजबूत लोकतंत्र के बीच में बाधा है। संचार साधनों का दुरुपयोग, यानी संचार, संचार साधनों का मिस यूज करके उसमें कोई बड़ा चढ़ाकर अपना प्रचार प्रसार कर कर भी लोकतंत्र यानी सरकार, सरकार बना लेता है। इसके बाद गरीबी भी लोकतंत्र के बीच में बाधा है। जाति, धर्म, ये सभी क्या है, एक मजबूत लोकतंत्र और स्वतंत्र लोकतंत्र के बीच में बाधा है गाइस। ओके गाइस, तो कहीं ना कहीं आपका ये टॉपिक क्लियर हो जाता है। इसके अलावा आपको कहीं पर भी एग्जाम में कोई प्रश्न को देखने को पूरी पूरी संभावना के नहीं मिले। ओके गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।